हेलो दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद बना रहा हूँ वीडियो यार। वैसे तो देखा जाए तो सिर्फ पाँच दिन ही हुए हैं, मेरा लास्ट वीडियो पाँच दिन हुए थे, पाँच दिन इतना भी ज़्यादा नहीं होते, लेकिन फिर भी स्टिल मेरे मतलब काफ़ी सब्सक्राइबर लोग काफ़ी कमेंट सेक्शन में मेरे पुराने वीडियो से कमेंट कर रहे थे, भाई वीडियो लाओ, रील्स लाओ। तो मैं भी सोचा हाँ यार पाँच दिन तो हो गए, और मतलब आप लोग से इतना प्यार इतना लगाव हो गया मेरा वीडियो बनाते बनाते यार पिछले पाँच छः महीने से, तो पाँच छः महीने नहीं उससे ज़्यादा हो गए, तो यार मतलब पाँच दिन भी बहुत ज़्यादा लग रहा है गैप ये। तो मुझे अच्छा लगा यार कि आप लोग मुझे मिस कर रहे हैं, या आप मुझे मिस कर रहे हैं या डील को मिस कर रहे हैं, वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन जो भी हो मिस तो कर रहे हैं। हम मेरे से कुछ ना कुछ तो लिंक है, चाहे डील हो चाहे मेरे को मिस, जो भी हो। चलो जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा यार, फालतू की बात नहीं करूंगा। जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं कुछ डील्स लेके आया हूँ सेकेंड हैंड, मतलब सेकेंड हैंड में, और एक दो अच्छी अच्छी डील्स आप खुद ही मतलब क्या बोलते हैं ढूंढो, पता करो कि कौन सा अच्छी डील है। और आप, और हाँ दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो वेबसाइट में जो मैं कभी-कभी जो मैं आप लोग को जो बताता था वीडियो में, जो डील्स बताते थे अच्छे से second hand PC parts graphics card के, जो मैं आपको वीडियो में जो बताता था वो कुछ कुछ वेबसाइट में नहीं मिलते थे, क्योंकि कुछ कुछ आ, मतलब आ, मतलब सेलर्स लोग इतनी जल्दी लिस्ट नहीं करते थे, बस मुझे डिटेल भेज देते थे, मैं आपको क्या करता था इंस्टेंट आपको बता देता था मेरे सब्सक्राइबर लोगों के लिए। तो मैं अभी मैंने जो मेरा बंदा मैंने रख लिया है जो कि वो लिस्टिंग करेगा इंस्टेंटली आपको, मतलब जब मैं आपको वीडियो बना जो आपको बता रहा हूँ वो उसी समय आपको वही सेम डील आपको वेबसाइट में मिल जाएगा। अभी तो मैंने बंदा रख लिया है दोस्तों, तो इसी बात पे अगर आप पहली बार देख रहे हैं, अगर या रोज़ देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो भाई इसी बात पे, ठीक है। मैं बंदे रख रहा हूँ लगातार हर तरीके से, और होप अभी आपको व्हाट्सअप में भी आपको रिप्लाई मिल रहे होंगे अभी, ठीक है। तो चलो जल्दी जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं यार, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा लंबा बोल दिया मैंने। तो मैं सबसे पहले एक मैं आप लोग को एक कॉम्बो बताना चाहूँगा जिसमें है प्रोसेसर, मदरबोर्ड, रैम और छोटा सा Graphics Card है जस्ट फॉर डिस्प्ले। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ ये है इसका ये है इसका प्राइस सिर्फ थर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ है, ठीक है। सिर्फ थर्टी टू थाउजेंड में आप लोगों को क्या क्या दे रहा हूँ बता रहा हूँ, जिसमें से प्रोसेसर, मदरबोर्ड, रैम और रैम और Graphics Card तो जस्ट जस्ट फॉर डिस्प्ले, ठीक है। तो इसमें प्रोसेसर में है आपका राइजन छत्तीस सौ, ठीक है, राइजन छत्तीस सौ, Ryzen thirty six hundred, one of the best evergreen, मतलब एवर ग्रीन प्रोसेसर रहा एक टाइम का। तो ये है आपका, और इस इसमें आपको वन ईयर वारंटी अभी भी बाकी है, ठीक है। उसके बाद है उसमें एएमडी प्रिज्म कूलर मिलेगा उसमें भी, ठीक है, एएमडी का प्रिज्म कूलर भी अवेलेबल है। और ASRock B five B five fifty, four fifty नहीं भाई, B five fifty steel legend का मदरबोर्ड है, ठीक है। और इसमें टू इयर्स की वारंटी बाकी है अभी भी, इसका मतलब जस्ट एक साल ही हुआ है, ठीक है। और उसके बाद G Skill Trident Z Trident Z जो आरजीबी वाला आता है, बत्तीस सौ मेगा हर्ट्स वाला और सात साल की वारंटी बाकी है अभी भी। ये आपको मिलेगा two into eight G B मतलब सोलह जी बी रैम, सोलह जी बी रैम, ठीक है। और इसमें है आसूस का टू जी बी, आसूस का seven ten G T graphics का, जस्ट फॉर एक डिस्प्ले के लिए, ठीक है। तो ये पूरे जो ये पूरे चारों एक दो तीन चार पाँच, पाँच आइटम, जिसमें से प्रोसेसर, मदरबोर्ड, वो भी तगड़े तगड़े, मतलब सब आइटम, इतने तगड़ा प्रोसेसर राइजन छत्तीस सौ और इतना तगड़ा मदरबोर्ड बी फाइव फिफ्टी एसरो का steel legend, G Skill Trident Z RAM, और क्या चाहिए भाई इतना पूरा सिर्फ बत्तीस सौ और बत्तीस सौ बोला, सॉरी बत्तीस, बहुत दिन से वीडियो बनाया तो वीडियो नहीं बनाया तो कंफ्यूज हो गया यार प्राइस। बत्तीस हजार रुपये में सिर्फ थर्टी टू थाउजेंड रुपीज में, वो भी सारे वारंटी वाले प्रोडक्ट हैं भाई। तो अगर बत्तीस हजार में अगर जिसको इतना कॉम्बो, अगर जिस, जो जो लोग इतना कॉम्बो जो मिल रहा है ना, मुझे लगता है बहुत तगड़ी डील है, आप, आप लोग को ले लेना चाहिए। बत्तीस, मुझे तो भाई ये डील मुझे अच्छा लगा पर्सनली, हॉनेस्टली बोल रहा हूँ मैं, ये इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि, कि मैं, मेरा ही सामान हमारे वेबसाइट में ही बिकेगा सामान, इसलिए नहीं, ये सच में मुझे हॉनेस्टली बोले, सच में ईमानदारी से बोलता हूँ, ये डील मुझे तगड़ा लगा भाई, ठीक है। उसके बाद अगला डील ये है आपका R T X thirty ninety Galax का ब्लोअर एडिशन, जो गैलेक्स का ब्लोअर वाला मॉडल आता है, ये आपको R T X thirty ninety वो भी सिर्फ फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में और प्लस टू इयर्स की वारंटी के साथ भाई। R T X thirty ninety forty five thousand में, सॉरी सॉरी फोर्टी फाइव नहीं है, हाँ फोर्टी फाइव थाउजेंड में, सोचो यार फोर्टी फाइव थाउजेंड में आपको आर टी एक्स थर्टी नाइन्टी मिल रहा है भाई। मैंने thirty seventy T I ninety two thousand में खरीदा था। चलो जो भी हो, आ, आपको ये आर टी एक्स थर्टी नाइन्टी यार फोर्टी फाइव थाउजेंड टू ईयर्स की वारंटी, और जिसको चाहिए भाई जल्दी बता दो, जल्दी से ले लो, और वेबसाइट में लिस्ट हो चुका होगा, आप जल्दी से खरीद लो भाई जल्दी से, ठीक है। और हाँ, जिसको कंफ्यूजन है कि वेबसाइट में खरीदते कैसे, नॉर्मल प्रोसेस है, आपको ऐड टू कार्ट या बाई नाउ में क्लिक करना है। जब आप एड्रेस वाले पेज या पेमेंट वाले पेज में पहुंचोगे तो वहां पर देखना हम लोग का पेमेंट डिटेल होगा, मतलब bank detail, GPay number, PhonePe number, UPI, सब डिटेल होगा। आप वहां पर पेमेंट करके उसके बाद प्लेस ऑर्डर में क्लिक करना, ठीक है। और इन केस कुछ इशू होता है, कुछ प्रॉब्लम होता है, तो हमारे WhatsApp chat WhatsApp chat support number पे आप पूछ लेना, ठीक है, आप पूछ लेना, हाँ वो मेरा बंदा हमेशा आपको अवेलेबल रहेगा, ठीक है, आपको रिप्लाई मिल जाएगा कंफर्म इस बार, ठीक है। इस बार क्या काफ़ी दिन से आपको रिप्लाई मिल रहा होगा मुझे होप, क्योंकि मैंने बंदा रख लिया है, कम से कम सात आठ दिन तो हो ही गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट डील, नेक्स्ट डील है राइजन राइजन चौंतीस सौ जी, थर्टी फोर हंड्रेड जी प्रोसेसर है, और इसका बिलिंग डेट बता रहे हैं जून 2021, तो 2021 जून जुलाई अगस्त, मतलब एक साल चार महीना पाँच महीना पुराना है लगभग, तो मतलब डेढ़ साल के ऊपर के वारंटी बाकी है अभी भी, ठीक है। तो इसका प्राइस बता रहे हैं नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़। तो जिसको अगर एपीयू को जरूरत है, काफ़ी लोग मुझसे डीएम कर रहे थे यार व्हाट्सअप में, ये सब बोले कि थर्टी फोर हंड्रेड जी अवेलेबल है कि नहीं, थर्टी टू हंड्रेड जी अवेलेबल है कि नहीं। अब ले लो यार, अब कोई लेगा नहीं मुझे पता है, अभी ले लो, मैं अरेंज कर दिया भाई, ठीक है। उसके बाद एक और है Ryzen four six five zero G four six five zero G इसका बिलिंग डेट है इसी साल का है, फरवरी 2022 का। और इसका प्राइस बता रहे हैं टेन थाउज़ेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़। ये भी जल्दी हड़प लो, ये भी मुझे प्राइस ठीक ठाक लग रहा है भाई, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट एक प्रोसेसर सिर्फ बेच रहा है सेलर, इसका राइजन थर्टी सेवन हंड्रेड एक्स, और ये बॉक्स बॉक्स क्या बोलते हैं, ये बिलिंग डेट बता रहे हैं मार्च 2021 का है, 2021 का है तो मतलब ये भी शायद एक साल चार पाँच महीना हो गया, डेढ़ साल पकड़ के चलिए, वारंटी बाकी है अभी भी। और इसका प्राइस बताए सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये शिपिंग मिला के, ठीक है, पंद्रह हज़ार, मेरे ख्याल से ये अच्छी डील है। उसके बाद है एक है, एक आर टी एक्स थर्टी सेवेंटी यार गैलेक्स का है, ये डील भी मुझे अच्छा लग रहा है। गैलेक्स का आर टी एक्स थर्टी सेवेंटी है, वन पॉइंट एट ईयर्स वारंटी बाकी है अभी भी, और बिल बॉक्स अवेलेबल है, और इसका प्राइस बता रहे हैं अट्ठाईस हज़ार छः सौ रुपये सिर्फ शिपिंग मिला के, शिपिंग इंक्लूड है। तो ये थर्टी सेवेंटी अट्ठाईस हज़ार छः सौ रुपये में मेरे ख्याल से अच्छा डील है, ले सकते हैं। और ये भी मतलब गैलेक्स का है तो वन पॉइंट एट ईयर्स वारंटी बाकी है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये अच्छी डील है, ले सकते हैं, जिसका बजट अगर तीस के आसपास है तो इसमें जा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट डील है, एक और है, ये भी थर्टी सेवेंटी का ही डील है। आ, ये M S I Mac two X जो मॉडल आता है, ये जैसा फोटो में देख पा रहे हैं फोटो, ये बोल रहे हैं कि M S I Max R X, M S I Mac two X R T X thirty seventy, और ये बता रहे हैं सेलर बता रहे हैं लगभग ग्यारह से बारह महीने पुराना है, यानी कि दो साल वारंटी तो बचा ही है, और बिल बॉक्स अवेलेबल है, और इसका प्राइस बता रहे हैं उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है, उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। तो मेरे ख्याल से जो गैलेक्स का मैंने इसके पहले बताया था आर टी एक्स थर्टी सेवेंटी से, उससे तो मेरे ख्याल से बेटर डील लग रहा है, भले एक हज़ार रुपये ज़्यादा है, लेकिन इसमें आपको दो साल वारंटी भी बराबर मिल रहा है और एम एस आई का भी है यार, और क्या चाहिए। तो ये मेरे ख्याल से ज़्यादा बेटर डील है। तो इसलिए भाई जो खरीदना चाहते हैं थर्टी सेवेंटी या तीस हज़ार के बजट में, तो ये कार्ड जल्दी से बता दो, जिसको जो पहले पेमेंट कर देगा, जो पहले ऑर्डर कर देगा उसी को है एम एस आई का ये मैं थर्टी सेवेंटी, नहीं तो जो इसके बाद अगर ये बिक गया तो अभी गैलेक्स का ही देना पड़ेगा। तो वैसे गैलेक्स का मैं बुरा नहीं बोल रहा हूँ, मतलब कि कंपेयर टू एम एस आई तो आप एम एस आई के ज़्यादा आप पहले से पहले जा सकते हैं, ठीक है। अब एक और इम्पॉर्टेंट बात दोस्तों कि आ, मैं देखा हूँ यार, मैं मतलब किसी को जब कार्ड सेल कर रहा हूँ, टेन सिक्सटी हो गया, ten sixty six G B, five eighty eight G B या आपका टेन सेवेंटी, इस टाइप के Graphics Card बंदे लोग यूज़ कर रहे हैं और बोल और मैं उनको कोरियर करने जा रहा हूँ, तो मैं तो मेरे को भी मतलब मैं सोच लेता हूँ, मैं सच सोचता हूँ कि कोई चलो मैं फिर भी कौन सा S M P S P S U use कर रहा है बंदा, मैं पूछ ही लेता हूँ, क्योंकि जब कार्ड का इतना नॉलेज है बंदे को, उसको जब उसको पता है कि मैं ये कार्ड लूँगा, ये इसको कार्ड वो चाहिए, तो मुझे लगा कि उसको बंदे को ये भी नॉलेज होगा कि कौन सा पी एस यू या S M P S use करना चाहिए। तो बंदा यार क्या बोलो, एंटी स्पोर्ट्स का S M P S use कर रहा है यार बंदा यार, छह सौ छह सौ वाट वाला तो बोला, ऐसे कुछ बोला था। तो वो बंदा ये नोटिस कर रहा है सिर्फ कि 600 वाट है, लेकिन ये नहीं देख रहा भाई 600 वाट होने से भी यार वो एंटी स्पोर्ट्स का है, बहुत बेकार, मतलब अच्छे एस एम पी एस नहीं बनाता है एंटी स्पोर्ट्स, ठीक है। मैं फिर से बता दोस्तों, मैं ये एंटी स्पोर्ट्स में ये नहीं बोल रहा बहुत बेकार ब्रांड है, मैं पर्टिकुलरली मैं पर्टिकुलरली मैं एस एम पी एस की बात कर रहा हूँ। मैं एस एम पी एस में आप ऐसे एंटी स्पोर्ट्स यूज़ मत करें भाई। इवन टेन फिफ्टी टी आई मेरे दो कस्टमर लोग का खराब हो चुका है वो एस एम पी एस की वजह से। टेन फिफ्टी टी आई इतना छोटा कार्ड है यार वो, तो जो, जो तो फिर आप ten sixty eight six G B, five eighty eight G B, ten seven G T X ten seventy ऐसा यूज़ करने वाले लोग का तो बैंड बज जाएगा एंटी स्पोर्ट्स में यार, भले छः सौ वाट क्यों ना हो, ठीक है। वाट इंपॉर्टेंट नहीं है भाई, पहले बता दे रहा हूँ, ब्रांड इंपॉर्टेंट, क्वालिटी इंपॉर्टेंट है, ब्रांड इंपॉर्टेंट। इसलिए मैं हमेशा सजेस्ट करूंगा अगर आप इस टाइप का कुछ आती पाती ब्रांड यूज़ कर रहे हैं ना तो भाई आप चेंज कर लो पीएसयू, ठीक है। अगर आप चेंज करना चाहते हैं, मैं इसलिए नहीं बता रहा हूं कि मैं बेचना चाहता हूं, मैं इसलिए बता रहा हूं कि आपका आपका PC Parts, आपका Graphics Card सेफ रहे भाई, ठीक है। आप हमसे मत लो, कहीं से भी ले लो, कोई दिक्कत नहीं, दूसरी जगह से ले लो, लेकिन अगर आप इस टाइप का एस एम पी एस यूज कर रहे हैं भी अच्छे Graphics Card के साथ, तो भाई प्लीज मतलब चेंज कर लो, तो ठीक है। तो अगर आप इस टाइप का एस एम पी एस यूज़ कर रहे हैं तो मैं, हम लोग के पास एस एम पी एस है, हम लोग के पास नहीं मतलब हमारे सेलर के पास है, ये 550 वॉट का एस एम पी एस ले सकते हैं, कूलर मास्टर का है, इस टाइप का अच्छे अच्छे ब्रांड के हैं भाई, अच्छे ब्रांड के ही एस एम पी एस लेना भाई, ठीक है। भले दो मतलब कुछ पैसा एक्स्ट्रा ले लो, लेकिन एस एम पी एस में कॉम्प्रोमाइज़ मत करना भाई, ठीक है। तो मैं कूलर मास्टर का, कूलर मास्टर का है 550 वॉट का एस एम पी एस है, इसका आपको बाईस सौ रुपये का पड़ जाएगा, ठीक है, इंक्लूडिंग शिपिंग मिला के। तो लेकिन एक बात बता रहा हूँ, ये जो एस एम पी एस में आपको तीन एस एम पी एस बताऊंगा, इसमें एक्चुअली इसमें वो तो नहीं है, क्या बोलते हैं इसको, वारंटी तो नहीं है, लेकिन आपको मतलब अच्छी क्वालिटी के अच्छे, मतलब अच्छी क्वालिटी के अच्छे दिन, मतलब काफ़ी दिन चल जाएगा, वो सब क्या मैं आपको एस एम पी एस बताऊंगा, ठीक है। और सेकंड 600 वाट का अगर ज़रूरत है तो मैं तो बोलूँगा 600 वाट का ना लेके साढ़े पाँच, अगर साढ़े पाँच सौ से डायरेक्ट साढ़े छः सौ का ही ले एस एम पी एस, तो साढ़े वैसे 600 का भी लेना चाहते तो दो हज़ार पाँच सौ रुपये, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़, और 650 वाट का एस एम पी एस का प्राइस है ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़। ये तीनों S M P S warranty में तो नहीं है, लेकिन ये बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी में है और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा उसमें, और अच्छे से अच्छे Graphics Card आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं फिर से बोलूँगा भाई, अगर आप अच्छे मतलब ऐसे आती पाती अगर एस एम पी एस यूज़ करें तो भाई चेंज कर लेना भाई, ठीक है। आप हमसे मतलब कोई दिक्कत नहीं, कहीं और से ले लो, लेकिन एस एम पी एस में कॉम्प्रोमाइज़ मत करो, ठीक है। उसके बाद और आपको पता भी है ना, अगर पावर सप्लाई अच्छा ना हो तो आपके एफ पी एस पे भी फर्क पड़ेगा। ये मतलब आपका जो गेमिंग में है, आपको पावर सप्लाई अच्छे से नहीं आएगा तो आपको Graphics Card अच्छे से रन नहीं करता, आपको एफ पी एस भी ड्रॉप हो सकता है, ठीक है। ये भी बता दे रहा हूँ भाई, जरूरी नहीं है कि सिर्फ खराब होने का वेट करें, आपको गेमिंग परफॉर्मेंस में भी, आपको Graphics Card का परफॉर्मेंस भी ड्रॉप हो सकता है, ठीक है, हो सकता है नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि अच्छा पीएसयू यूज़ करें, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट डील है, एक और है राइजन बाईस सौ जी प्रोसेसर किसी को चाहिए तो अगर तो इसके पहले यार मुझे बताना चाहिए था वो जो इसका प्रोसेसर का लिस्ट बता रहा था, लेकिन ये दूसरा सेलर है। ये बाईस सौ जी प्रोसेसर है राइजन का इस और विथ फ़ैन, और इसका प्राइस बता रहे हैं फाइव थाउजेंड रुपीज़ शिपिंग मिला के। तो ये आप ले सकते हैं बाईस सौ पाँच हज़ार रुपये में ये बाईस सौ जी। अगर किसी को चाहिए पाँच हज़ार में आई जी पी यू चाहिए तो ये अच्छी डील है, ले सकते हैं। उसके बाद एक Graphics Card है आ, सिर्फ पाँच हज़ार रुपये में यार, तो ये पाँच हज़ार रुपये में है ये, सॉरी सॉरी पाँच नहीं है ये, सॉरी साढ़े पाँच हज़ार रुपये का है ये, साढ़े पाँच हज़ार रुपये का है, क्योंकि इसमें बस सेलर ने बताया है कि शिपिंग शिपिंग मिला के साढ़े पाँच हज़ार रुपये का पड़ेगा, ठीक है। तो ये आसूस का ही G T X six eighty, Asus का जी टी एक्स सिक्स एट्टी है, फोर जी बी है, डी डी आर फाइव है, थ्री डेज का टेस्टिंग वारंटी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट डील का बढ़ते हैं। नेक्स्ट डील है M S I R T X thirty ninety, ठीक है। M S I R T X thirty ninety, ये मत सोचना भाई कि जो मैंने इसके पहले बताया था वो गैलेक्स का thirty ninety forty five thousand का है, तो वो ये भी एम एस I का इतने का होगा, ठीक है। ये इसका प्राइस है, M S I R T X thirty ninety का प्राइस है, इसका आ, इसका ऑफिशियल वारंटी है जनवरी 2025 तक का है, और उसका प्राइस बता रहे हैं सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़। और उसके बाद है ये लास्ट डील है, देखो, ठीक है, लास्ट डील है इनो थ्री डी का R T X twenty seventy super. और सबसे अच्छा सुपर की बात यह है कि ये आर एम ए से मिला है। आर एम ए से मन काफ़ी लोगों का पता नहीं रहता आर एम ए क्या होता है, पूछते हैं मेरे को। तो आर ए का मतलब वही सर्विस सेंटर गए थे उन लोग, कंपनी के सर्विस सेंटर, तो वहाँ से उन लोगों ने जो पुराना कार्ड था उसको दिया था, कुछ प्रॉब्लम आया था, तो उनको वहाँ से सर्विस सेंटर से नया पीस मिल गया भाई। तो मतलब एक तरह से बोल सकते हैं आपको नया नया ही मिल रहा है आपको कार्ड। ये ब्रांड न्यू कार्ड है, बता रहा है बंदा, सील्ड पैक का यूज़ भी नहीं हुआ है, ठीक है। सील्ड मतलब बॉक्स सील्ड नहीं होगा, उसका जो आपको मतलब जो ऊपर जो पहला कवर होता है पॉलीथीन वाला, वो सील्ड पैक है मेरे ख्याल से, और ये सील्ड पैक है और यूज़ नहीं हुआ है, ठीक है। आप कार्ड देख के समझ जाएंगे यूज़ नहीं हुआ है, सील्ड पैक है, और वन ईयर का वारंटी अभी भी बाकी है, और इसका प्राइस बता रहे हैं बीस हज़ार रुपये। तो मुझे लगता है यार ये ये डील बहुत अच्छी है, तो आप ये ले सकते हैं यार ये तो, क्योंकि मैं देखा हूँ, नोटिस किया हूँ, सत्रह से अठारह हज़ार में ट्वेंटी सिक्सटी सुपर बेच रहा है, तो दो हज़ार रुपये मिला के, और भाई ट्वेंटी सेवेंटी सुपर क्यों ना ले, ठीक है। तो मुझे बीस हज़ार के बजट में मुझे ये ये डील मुझे बहुत तगड़ा लगा, और वारंटी के साथ वो फिर से ब्रांड न्यू कार्ड मिल रहा है। तो बस यही इतने ही आज के डील्स थे। तो और सॉरी दोस्तों, मैं काफ़ी दिन से, पाँच छः दिन से मैं वीडियो नहीं बनाया, मैं काफ़ी बिजी था। बिजी मीन्स बोले से मेरे को थोड़ा सांस का ब्रीथिंग का प्रॉब्लम था, तो मैं चेकअप में थोड़ा काफ़ी बिजी हो गया था। अभी भी थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, दिक्कत हो रहा है बोलने में, लेकिन क्या करूं, मुझे आप लोग के पास आया हूं तो मुझे पूरा एनर्जी, अपना पूरा ताकत डालना ही पड़ेगा। तो एनीवे चलो ठीक है, होप आज का भी डील्स आपको अच्छा लगा होगा या आज का वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, मैं रोज़ ऐसे ही डील्स लाता हूँ और मैं नए नए Graphics Card, नए PC Parts के और second hand PC Parts के प्राइसिंग भी अपडेट देते रहता हूँ आप लोग को। तो इस अगर आपको इस तरह की वीडियो पसंद हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके चलो टाटा बाय बाय, जय हिंद।